तो hi guys, welcome to new way channel. आज के वीडियो में मैं आपको जो है बताने वाला हूँ snapmint एप्लीकेशन से जो मैंने ईएमआई पे जितने भी जो है स्मार्टफोन लिया था उस फ़ोन का जो है मेरे को गलत रिसिप्ट जो है मिला था, यानी कि जो इनवॉइस होता है वो मेरे को रॉन्ग रिसीव हुआ था। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि snapmint एप्लीकेशन ने क्या-क्या चीज़ें उस पर सुधार की है। मेरे पास जो है उनका कॉल बैक भी आया था, तो इसके रिगार्डिंग मैं जो है आज के वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो मैं सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ कि यहाँ पे बात शुरू कहाँ से हुई थी। मेरा जो फ़ोन यहाँ पे रिसीव हुआ था वो रॉन्ग कलर में जो है रिसीव हुआ था मुझे, लेकिन जो बिल था वो डिफरेंट था। तो अब जो है मेरे को करेक्शन हो चुकी है, मेरे को जो बिल है वो मिल चुका है। अगर आपको नहीं पता है टोटल इंसिडेंट तो आप मेरे लास्ट वीडियोस में जाके देख सकते हो। मैंने जो है वीडियोस की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप वहाँ पे जाके देख सकते हो। snapmint एप्लीकेशन एक स्टार्टअप है इंडिया में, जिसके अंदर आपको जो है काफ़ी सारे इलेक्ट्रॉनिक्स और गैजेट्स मिलते हैं जो कि आप ईएमआई पे परचेज कर सकते हो। अब मेरे साथ क्या हुआ था, मैंने जो है जो परचेजिंग की थी उसका इनवॉइस मेरे को गलत मिलने के कारण मेरे को जो है वारंटी मैं जो है नहीं ले पा रहा था अपने प्रोडक्ट की। अब उसके लिए मैंने जो है काफ़ी सारे मेल्स किए, ट्वीट्स किए, व्हाट्सएप किया, लेकिन आज तक मेरे पास कोई भी जो है रिप्लाई नहीं आ रहा था snapmint की तरफ से। लेकिन अब जो है मेरे पास जो है उनका रिवर्ट आया है। उन्होंने ये चीज़ बोली है कि इनका जो कस्टमर केयर सपोर्ट था snapmint एप्लीकेशन का वो इतना ज़्यादा बढ़िया नहीं था, क्योंकि टोटल जो एप्लीकेशन चल रही थी अभी तक एक स्टार्टअप कंपनी थी, तो इस वजह से इनका जो कस्टमर केयर सपोर्ट है वो इतना ज़्यादा बढ़िया नहीं था। अब इन्होंने जो है अपना कस्टमर सपोर्ट बिठाया है, मार्केटिंग टीम बिठाई है, जो कि आप लोगों के क्वेश्चंस, आपके जो प्रॉब्लम्स है उनका सुधार करेंगे। तो इसके रिगार्डिंग मेरे पास जो है snapmint एप्लीकेशन से कॉल भी आई थी और इसके दौरान मेरे को बताया गया कि क्यों इनके साथ ऐसे प्रॉब्लम्स हो रहे थे। मेरी जो वीडियो थी उसमें ऑलमोस्ट जो है फिफ्टी थाउजेंड जो है व्यूज़ आ चुके हैं और इन्होंने भी ये वीडियो देखी है। देखने के बाद मेरे को जो है कॉल किया है। कॉल करने के बाद मेरे को ये भी बताया गया कि अगर मेरे पास किसी की भी मैसेजेस आए हैं इसके रिगार्डिंग snapmint में जिनको भी इश्यूज़ हो रहे हैं, तो मैं उनके जो है इश्यूज़ को फॉरवर्ड कर सकता हूँ। तो अगर आपको जो है ये इश्यूज़ आ रहे हैं या फिर कुछ भी है तो आप जो है मेरे को Instagram पे डीएम कर सकते हैं, तो मैं डायरेक्टली आपका जो मैसेज है उनको फॉरवर्ड कर दूँगा। ये मार्केटिंग टीम जो है अब डायरेक्टली रिजॉल्व करेगी आपकी इश्यूज़। जो इशू मेरे को फेस करने को मिला लास्ट दो तीन महीनों में, ये इश्यूज़ अब जो है धीरे धीरे कंपनी सॉल्व कर रही है। अगर आपको कोई भी इशू है, कोई भी आपने फ़ोन लिया था जिसमें आपको जो है ऐसा देखने को मिल रहा है, ऐसे कुछ इशू मिल रहे हैं, या गलत प्रोडक्ट आपको डिलीवर हुआ है या इनवॉइस आपको गलत डिलीवर हुआ है, तो आप इन सब के रिगार्डिंग इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपको रिवर्ट बैक मिल जाएगा। साथ ही ऐसे जो स्टार्टअप कंपनीज होती है वो धीरे धीरे अपने प्रॉब्लम्स रिजॉल्व करती है, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। ऐसे कंपनीज जो है अपने प्रॉब्लम्स जो है फेस कर सकते हैं, क्योंकि स्टार्टिंग के टाइम पे ना सारी कंपनीज में ऐसे फॉल्ट्स निकल सकते हैं, कोई इशू नहीं है उसमें, लेकिन उन चीज़ों को रिजॉल्व करना ये बड़ी बात है। कंपनी ने मेरे को जो है डायरेक्टली कॉल किया और जो है साथ मेरे को ये भी बताया कि अगर मेरे पास कोई भी ऑडियंस ऐसी है जिनको जो है ये प्रॉब्लम्स है तो आप उनके साथ मेरा नंबर शेयर कर सकते हैं।
इवन कि आप चाहे तो मेरे को डीएम कर सकते हैं, मैं वो फॉरवर्ड कर दूंगा, जिससे कि आपको डायरेक्टली कंपनी रीच आउट कर लेगी। इसी के साथ एक और चीज़ बता दूं कि कंपनी ने एक और चीज़ बताया कि यहाँ पे जो ईएमआई ऑप्शंस है वो आपको जो है ज़ीरो परसेंट पे ओनली थ्री मंथ्स और सिक्स मंथ्स पे ही देखने को मिलता है। उसके अलावा जितने भी नाइन मंथ्स ट्वेल्व मंथ्स के जो ई एम आईज़ है उसमें आपको ये चीज़ देखने को नहीं मिलती। तो यार धीरे धीरे ये कंपनीज अपने जो प्रॉब्लम्स है इनको सुधार रही है, और जिससे कि अगर आपका कस्टमर जो एक्सपीरियंस होता है, कंज्यूमर एक्सपीरियंस, वो अगर आपको जो है प्रॉब्लमेटिक लगता है तो धीरे धीरे आपको जो है मेल्स करनी चाहिए, ट्वीट्स करने चाहिए ऐसे कंज्यूमर कोर्ट जाने से पहले, जिससे कि आपके जो इश्यूज़ है वो रिजॉल्व हो जाए। अब मेरे ये वीडियो बनाने के कारण जो है हो सकता है उनको जो है ये वीडियोस देखने के बाद रियलाइज़ हुआ हो कि हाँ हमारे कस्टमर सपोर्ट इतना अच्छा नहीं है, तो हमको उस पर वर्क करना चाहिए, जिस पे कि इन्होंने वर्क किया है और अब धीरे धीरे ये सबके इश्यूज़ रिजॉल्व कर देंगे। इवन कि मेरा जो बिल है वो भी मेरे को रिसीव हो चुका है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये मेरा जो है इनवॉइस था और जो कि मेरे को रिसीव, रिसीव हो चुका है। अब मेरे को कोई भी इशू नहीं है, मेरे प्रोडक्ट की वारंटी मैं ले सकता हूँ। साथ ही और, अ, ये जो बिल है इसके ऊपर लिखा हुआ है तो मैं इसको रीसेल भी नहीं कर सकता, लेकिन after giving my all E M Is मैं जो है इसको जो है सेल आउट कर सकता हूँ, उसमें कोई इशू नहीं। तो आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और जो है ये, अ, कंपनी इतनी ज़्यादा फ्रॉड नहीं होती है, फ्रॉड होती ही नहीं है, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम्स होती है ये हर एक स्टार्टअप के साथ आती है। अगर आपके साथ भी ऐसे कोई बिज़नेस आप स्टार्ट करोगे तो आप भी हो सकता हो कोई कुछ ना कुछ फॉल्ट्स निकले जिनको आप रिजॉल्व करना चाहो धीरे धीरे, तो ये चीज़ें हो जाती है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और मेरे साथ जो रिजॉल्यूशन था वो तो हो चुका है। आप लोगों के जो प्रॉब्लम्स है अगर आपको है तो आप मेरे को Instagram डीएम कर सकते हो, मेल कर सकते हो, मैं जो है इसको रिजॉल्व करने की प्रॉब्लम जो है आपका सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।